हमारी चैनल में आपका स्वागत एदोस्तू, लेकर आ गया हूँ एक और वीडियो, आप देख रहे हो Tech Journal, हमारी चैनल पर दोस्तोव आपको Technologies related, Computers related, Mobile related और Computer Training की वीडियोस आपको मिलेगी ताकि आपको वो Helpful रहे और आपको काम आए दोस्तो हमारी कोशिश रहती है कि जो भी हम वीडियो बनाए चाहे वो computer से related हो या technology से related हो या कोई phone से related हो आपको सही information मिले और आपको वो काम आए और वो अगर आप लेने का सोच रहे है तो आपको वो लेने में easy हो decision लेने में easy हो दोस्तो हमने जो पिछला वीडियो बनाया था laptop के उपर उस पर आपके काफी comments आए और कुछ लोगों ने काफी सारे लोगों ने ये भी पूछा कि कम budget वाला laptop बताएं यानि कि लगबग 25-25,000 वाला laptop बताएं जो आपके लगबग सारे काम कर सके सारे काम in the sense के normal general काम जो होते हैं normal जो home use के लिए होते हैं या office use के लिए होते हैं या normal काम के लिए use होते हैं तो वो laptop बताएं जो budget में हो और वो laptop आपके काम आए क्योंकि बहुत सारे लोगों का रहता है कि 40-50,000 का laptop हम initially नहीं लेंगे पहले हम थोड़ा काम करेंगे, थोड़ा practice करेंगे उसके बाद हम कोई अच्छा laptop लेंगे लेकिन initially उनका budget कम ही रखते हैं ताके वो अच्छी तरह से practice कर सकें अच्छी तरह से अपना काम कर सकें दोस्तों इस वीडियो में मैं दो ऐसे laptop के बारे में बताने वाला हूँ जो budget में है यानि के price में थोड़ा कम है और आपके बहुत सारे काम बड़े ही असानी से कर देगा ये laptop को ढूनने के लिए काफी time लगा क्योंकि मेरा criteria मैंने दो रखा था कि भई ये laptop performance में अच्छा हो पहला और दूसरा ये था कि बजट में हो यानि के price कम हो यानि के 25-26,000 के range के आसपास मिल जाए तो दोस्तों मैंने दो laptop जो मैंने select किये हैं ये general कामों के लिए है, बहुत heavy कामों के लिए नहीं है, बहुत ज़्यादा gaming के लिए नहीं है, ये general laptop है ताकि आप अपने काम, घर के काम, office काम, shop के काम अप अपने बड़े ही आराम से कर सकते हो जैसे कि basic DTP कर सकते हो, यानि कि basic coral draw, basic photoshop, practice करना, कोई design बनाना, आप बड़े ही आराम से कर सकते हो printer photo studio का काम करना चाहते हो, तो इस laptop को लेके आप बड़े ही आराम से कर सकते हो, photo studio का का काम CSC का काम करना चाहते हो तो भी आपको ये laptop बड़े ही आसानी से काम कर देगा आपका YouTube के लिए video editing करना चाहते हो या online का कोई काम करना चाहते हो या आप student हो और अपने studies के लिए laptop लेना चाहते हो internet browsing करना चाहते हो, video देखना चाहते हो, audio सुनना चाहते हो office में काम करने के लिए लेना चाहते हो जैसे कि आपको outlook चलाना है mail भेजना है, browsing करनी है word, excel, powerpoint चलाना है या आपको presentation दिखाना है या कोई आप general काम करना चाहते हो अगर आप developer हो और coding से related काम करना चाहते हो accounting का software यूज़ करना और वगरा वगरा और ऐसे बहुत से general काम है जो इस laptop के जरिये से कर सकते हो वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आयो तो हमारे चैनल को subscribe कर लो, bell icon दबा दो और alerts पर भी click कर दो ताकि हमारी आने वाली वीडियो के alerts आपको मिलती रहे दोस्तों जिस दो laptop में बात कर रहा हूँ उसमें सबसे पहले जो आता है वो है डेल कंपनी का और उसका model number है 3467 खैर model में क्या रखा है चलते हैं डीटेल में ताकि हमें पता चल सके कि इसके अदर क्या-क्या मिलता है हमें इसमें जो प्रोसेसर हमें मिलता है वो इंटल कंपनी का i3 प्रोसेसर मिलता है और उसका जो generation है 6th generation है जो काफी ज्यादा पुराना नहीं है पुराना है लेकिन काफी ज्यादा पुराना नहीं है और इसमें जो हमें ग्राफिक देखने को मिलता है वो integrated 520 HD graphic है RAM इसके साथ जो मिलता है वो है 4GB का DDR4 का जिसे हम upgrade कर सकते हैं इसमें हमें 14 इंच का display देखने को मिलता है और जिसमें HD LED backlit glare display है 1 TV का drive देखने को मिलता है जिसके RPM 5400 का है इसमें हमें 2 USB port देखने को मिलता है 3.0 का और 1 USB port देखने को मिलता है जो 2.0 का है HDMI की बात करूँ तो TV ये projector पर लगाने के लिए इसमें एक HDMI port मिलता है इसमें हमें card reader मिल जाता है और professional stereo speakers मिलता है एक digital microphone देखने को मिलता है और एक webcam भी देखने को मिल जाता है इस laptop के साथ Macafie का security center का 15 months का subscription भी साथ आता है इसमें एक CD DVD writer देखने को मिलता है जो 8X की read right speed देता है इसकी weight की बात करो तो इसमें weight तकरीबन 1.9 kg का देखने को मिलता है और operating system जो देखने को मिलता है वो है Linux का अगर इसकी battery backup की बात करो तो उसमें देखने को मिलता है चार से पाँच घंटे का और आखिरी में दोस्तो इसकी price को हम बात करें तो मिलता है ये लगबग 24,999 रुपेगा दोस्तो ये था हमारा पहला budget laptop जो हमारे सारे काम लगबग कर सकता है जन्डल काम दूसरा laptop जिसकी मैं बात करने वाला हूँ वो है laptop लिनोवो की तरफ से जिसका model है V110-80TL016LiH चलिए जान लेता है इसकी configuration के detail को दोस्तो इसमें हमें मिलता है Intel का i3 processor जो 6th generation का है और जिसमें integrated graphics हमें देखने का मिलता है जो HD 520 का है इसमें हमें 15.6 inches का display देखने का मिलता है जो HD LED backlit display है 1TB का drive आता है जिसकी RPM हमें देखने को मिलती है 5400 दोस्तों operating system हमें देखने को मिलता है DOS का और इसमें हमें देखने को मिलता है एक USB port जो 3.0 का है और एक USB port जो 2.0 का है इसमें हमें एक VGA port देखने को मिलता है जो monitor TV या projector के connect कर सकते हैं इसमें हमें HD card reader भी देखने को मिल जाता है audio की बात करूं तो दोस्तों इसमें headphone और microphone jack हमें देखने को मिलता है और अगर HDMI port की बात करूं तो इसमें एक HDMI port देखने को मिल जाता है इसके weight की बात करूं तो दोस्तों इसका weight तकरीबन 1.9 kg तक का देखने को मिल जाता है बहुत heavy load नहीं डाल सकता है इस पे लेकिन general कामों के लिए best laptop है ये दोस्तों अगर इन दोनों budget laptop में से कोई भी एक अगर आप लेने का सोच रहे हो तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप अपने नजदी की कोई भी retail store में जाकर एक बार इसकी physical look और इसकी configuration detail जरूर चेक कर ले और ये भी हो सकता है दोस्तों के तेवार के season के वज़े से आपको कुछ और discounting का option देखने को मिले और आपके पैसे कुछ बच जाए दोस्तों आपको laptop लेने में और भी कुछ detail चाहिए यानि के purchase करने का सोच रहो लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कौनसी configuration लेने चाहिए तो मैं आपको description में दोनों ही link दे दूँगा दो वीडियो के link दूँगा जिसमें ताके आप उस वीडियो को देख लो और अपनी कुछ doubt वगरा है तो वहाँ पे आप clear कर सकते हो और एक और वीडियो है जो आपने सवाल किये हैं वो मैंने जवाब दी है कि कौन से काम के लिए कौन सा laptop लेना चाहिए उसकी भी link में description में दे रहा हूँ आप अपनी clarity कर सकते हो ताके आपको decision लेने में थोड़ा easy हो और आपको पैसा सही जगे पर लगे सही laptop purchase करने में लगे laptop कोई बार बार खरीदनी की चीज नहीं है एक बार खरीदो लेकिन थोड़ा अच्छा खरीदो यह तो मैंने बताया था आपको budget laptop है यह अगर आपका budget allow करता है तो और better configuration वाली laptop ले सकते हो ताके आप अपना काम बड़े ही आराम से कर सको दोस्तों इस वीडियो में इतना ही वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर दीजेगा और हमारी मेहनत को सफल जरूर बनाइए हमारे चैनल को आपने subscribe अगर नहीं किया तो subscribe कर लीजे जै हिंद